नमस्कार दोस्तों, मैं पूनम आपका स्वागत करती हूँ आपके अपने cooking channel cook with Poonam में। दोस्तों, आज हम बनाएँगे कराची हलवा। ये बनाना बहुत ही आसान है और खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं और देख लेते हैं इसमें कौन कौन सी सामग्री लगेगी और ये कैसे बनेगा। आइए देखते हैं। तो कराची हलवा बनाने के लिए हमने एक कप ले लिया है चीनी और एक कप हम इसमें पानी डालेंगे और उसके बाद हम इसको रख देंगे गैस पे ताकि इसका पानी जो है इसमें शुगर और पानी आपस में मिक्स हो जाए। तो अब देखिए ये घुल चुका है और उबलने लगा। हमने आधा कप कॉर्नफ्लोर ले लिया है और इसको हम थोड़ा सा पानी डाल के घोल बना लेंगे ताकि इसमें ज़रा सा भी लम्स ना रहे। तो इसको अच्छे से आपको घोल बना लेना है और अगर आपके घोल में लम्स रह जाता है तो आप उसको छान लीजिए छन्नी से, तो वो निकल जाएगा, क्योंकि इसमें लम्स बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए। और अब हम धीरे धीरे करके इसको चीनी वाले घोल में इस कॉर्नफ्लोर को हम डाल देंगे और बराबर हम चलाते रहेंगे, बिल्कुल भी हमको रुकना नहीं है। अगर आपने छोड़ दिया तो ये नीचे से पकड़ लेगा और गुठली बन जाएगी। तो इसलिए आपको नॉन स्टॉप बिल्कुल बराबर से आपको चलाते रहना है। और उसके बाद बराबर से चलाते हुए जब आप इसको बनाएंगे तो देखिए ये धीरे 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 ट्रांसपेरेंट होने लगेगा। तो अब देखिए ये हो गया है ट्रांसपेरेंट और इसको हम बराबर से चलाते हुए अभी थोड़ी देर पकाएंगे। उसके बाद हम इसमें घी डालेंगे और घी डाल के हम इसको चलाते रहेंगे। तो थोड़ा-थोड़ा करके हम आधा-आधा चम्मच घी इसमें डालेंगे और क्योंकि हमारी क्वांटिटी कम है, हमने आधे कप से बनाया है। अगर आपकी क्वांटिटी ज़्यादा है तो आप घी की मात्रा थोड़ी बढ़ा दें। तो इस तरह से आप घी को डालते हुए धीरे-धीरे इसको चला के इसको बराबर से भूनना है इसी तरह से। तो फिर देखिए हमने घी डाल दिया और इसी तरह से हम आ, कम से कम चार पांच बार हमने घी डाला है इसमें। और उसके बाद हम इसको इसी तरह से चलाएंगे और बराबर से चलाते हुए हमको पकाना है, कहीं भी रुकना नहीं है। इसमें घी को आप मिलाते जाइए और चलाते जाइए बराबर से। जितने ज़्यादा आप इसको इस तरह से करेंगे उतना ही अच्छा ये आपका हलवा बन के तैयार होगा। आपने देखा होगा मार्केट में ये थोड़ा सा स्पंजी रबड़ी टाइप का होता है, तो उसी तरह से इसको जब चलाएँगे आप, इस तरह से बनाएँगे, तभी उसमें ये लचीलापन अच्छे से आएगा। तो आपको घी को डालते हुए बराबर से चलाते रहना है। और अब हमने इसमें थोड़ा सा कलर डाल दिया। अगर आपको कलर नहीं डालना तो आप वाइट कलर का भी बना सकते हैं, लेकिन ज़्यादातर ये ऑरेंज कलर का बनता है। तो हमने कई बार बनाया है तो ऑरेंज कलर का यूज किया, इसलिए हमने इस बार ग्रीन कलर का यूज किया है, क्योंकि देखने में देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है। तो इसी तरह से हम घी को चला डालते हुए थोड़ी देर इसको हमको भूनना है इस तरह से चलाते हुए, तभी ये जाके अच्छे से तैयार होगा और मार्केट जैसा लचीलापन आएगा। तो अभी लगभग हो चुका है। अब हम इसमें थोड़ा सा डालेंगे साइट्रिक एसिड। अगर आपके पास ना हो तो आप थोड़ा सा नींबू का रस भी डाल सकते हैं। तो इसी तरह चलाते हुए देखिए हमने तैयार कर लिया। अब हमारा ये हलवा लगभग तैयार हो चुका है और थोड़ा सा हम इसको और भून लेंगे, उसके बाद हम इसको गैस से उतारेंगे। तो घी को डालते हुए ही हमको भूनना है, रोकना नहीं है। जितना घी हम डाल के इस तरह से भूनेंगे उतना ही अच्छा मेरा हलवा तैयार होगा। तो अब हमने एक प्लेट ले लिया, जिसमें हमने थोड़ा सा घी लगा के उसको ग्रीस कर दिया है और उसके बाद हम उसी प्लेट में हलवे को निकालेंगे। तो ग्रीस करना ज़रूरी है, नहीं तो नीचे से चिपक लेगा, तो छुड़ाते समय दिक्कत होगी। तो अब देखिए लगभग मेरा हलवा एकदम तैयार हो चुका है और थोड़ा सा इसको हम और चला लेते हैं और उसके बाद हम इसको उतार लेंगे। देखिए ये जब अच्छे से तैयार हो जाएगा तो इस तरह से इकट्ठा हो जाता है। तो अब हम इस प्लेट में इसको गिरा देंगे और अच्छे से हम इसको फैला देंगे, ताकि गरम गरम ही हमको फैलाना है, नहीं तो ये जिस तरह से गिरेगा उसी तरह से सेट हो जाएगा। तो इसको हम बराबर से अच्छे से फैला देंगे और उसके ऊपर से हम थोड़ी सी गार्निशिंग कर देंगे। तो अगर आपके पास काजू है तो आप काजू डाल दें और काजू का पाउडर भी आप थोड़ा सा इसके साथ मिक्स कर सकते हैं अगर आपके पास हो तो। हमने पिस्ते से इसकी गार्निशिंग की है, तो हमने कलर चेंज किया है तो गार्निशिंग का भी कलर चेंज कर दिया, तो हमने पिस्ते से इसको गार्निश कर दिया है ऊपर से। और अब ये देखिए ठंडा हो चुका है तो हम इसको अपने सेब में काट देते हैं और बहुत आसानी से ये कट जाता है और खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है और बहुत आसानी से बन भी जाता है। तो अब हम इसको देखिए पीस कर दिए हैं और ठंडा हो गया है, तो अब हम इसको निकाल लेंगे। ये देखिए कितना अच्छा बन के तैयार हुआ है। इसको हम प्लेट में सर्व कर देंगे। तो अगर आपके घर में अचानक मेहमान आ जाते हैं और आपके पास कुछ भी मीठा ऐसा नहीं है देने के लिए, तो अगर आपके घर में कॉर्नफ्लोर है तो आप बड़े आसानी से इस तरह से मीठा बना के और आप मेहमानों को सर्व कर सकते हैं। तो उम्मीद है आपको ये पसंद आया होगा और अगर पसंद आया हो
आजकल लोग जाते हैं बहुत खराब।
के ट्वेंटी रोज देता है।
तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, लाइक करिएगा और शेयर करिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। जो बगल में घंटी का निशान है उसको भी प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। फिर मिलेंगे एक नए रेसिपी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।